कौआ कैसे हुआ काला? एक बार की बात है, एक ऋषि ने एक कौए को अमृत की तलाश में भेजा, लेकिन कौए को ये चेतावनी भी दी कि केवल अमृत के बारे में पता करना है, उसे पीना नहीं है, अन्यथा तुम उसका कुफल भोगोगे। कौए ने हामी भर दी और उसके बाद सफ़ेद कौए ने ऋषि से विदा ली। एक साल के कठोर परिश्रम के बाद कौए को आखिर अमृत के बारे में पता चल गया। वह उसे पीने की लालसा रोक नहीं पाया और इसे पी लिया, जबकि ऋषि ने उसे कठोरता से उसे नहीं पीने के लिए पाबंद किया था। सो उसने ऐसा कर ऋषि को दिया अपना वचन तोड़ दिया। पीने के बाद उसे पछतावा हुआ और उसने वापस आकर ऋषि को पूरी बात बताई। तो ऋषि ये सुनते ही आवेश में आ गए और कौए को शाप दे दिया और कहा, क्योंकि तुमने अपनी अपवित्र चोंच से अमृत की पवित्रता को नष्ट किया है, इसलिए आज के बाद पूरी मानव जाति तुमसे घृणा करेगी और सारे पक्षियों में केवल तुम ही होगे जो सबसे नफरत भरी नज़रों से देखे जाओगे। किसी अशुभ पक्षी की तरह पूरी मानव जाति हमेशा तुम्हारी निंदा करेगी। और चूँकि अमृत का पान किया है, इसलिए तुम्हारी अस्वाभाविक स्वाभाविक मृत्यु नहीं होगी, कोई बीमारी भी नहीं होगी और तुम्हें वृद्धावस्था भी नहीं आएगी। भाद्र पक्ष के महीने के सोलह दिन तुम्हें पितरों का प्रतीक मानकर आदर किया जाएगा। तुम्हारी मृत्यु आकस्मिक रूप से ही होगी। इतना कहकर ऋषि ने उसे अपने कमंडल के काले पानी में डुबो दिया। काले रंग का बनकर कौआ उड़ गया। तभी से कौए का रंग।